गौतम बुद्ध के प्रेरक प्रसंग जब मन असान्त हो तो कुछ समय मौन रहकर हालात समझे और फिर नीड़ेलें मन को मिल सकती है सान्ती गौतम बुद्ध से एक देखती ने कहा कि मुझे आपसे बहुत सारे प्रस्न पूछना है बुद्ध ने कहा कि पहले एक साल तक मौन रखो फिर प्रस्न पूछना असान्त मन ने प्रस्नों की अधिक्ता रहती है प्रस्नों की वज़ा से हम सही नीड़े नहीं ले पाते हैं ऐसी स्थिती में कुछ मौन हो जाना चाहिए मौन रहकर हालार समझेंगे तो मन को सान्ती मिल सकती है इस संबंध में गौतम बुद्ध से जुड़ा एक प्रेरक प्रसंग प्रचलित है जानिए ये प्रसंग प्रचलित प्रसंग के अनुसार गौतम बुद्ध रोज अपने सिस्स्यों को उपदेश देते थे बुद्ध के प्रवचन सुननी सिस्स्यों के साथ ही अन्य लोग भी पहुँचते थे एक दिन जब बुद्ध प्रवचन दे रहे थे तबी एक व्यक्ती पहुचा और वह बोला कि तथागत मैं आप से बहुत सारे प्रसंग पूछना चाता हूँ मेरा मन बहुत असानत है क्रिपया मेरे प्रसंग के उत्तर दे ताकि मेरा मन सानत हो सके बुद्ध ने उससे कहा कि मैं तुम्हारे प्रसंग के उत्तर जरूर दोंगा लेकिन तुम्हें एक साल तक मोन धारन करना होगा एक साल के बाद तुम जो भी पूछोगे, तुम में उसका उत्तर मिल जाएगा बुद्ध की बाद मान कर उस बेक्ति ने मौन ब्रद्धारन कर लिया धीरे धीरे वह मौन की वज़े से उसका मने का ग्रह होने लगा वो अध्यान में उतरने लगा, मन भी सान तो होने लगा, उसके सभी प्रस्न खत्म होने लगे, एक साल बीट गया समय पूरा होने के बाद, बुद्ध ने उस ब्यक्ति से कहा, कि अब तुम अपने सभी प्रस्न मुझसे पूछ सकते हो ये बाद सुनकर वो ब्यक्ति हसा, और कहा कि एक साल पहले मेरे मन में कई प्रस्न थें, लेकिन अब सारे प्रस्न सान्त हो गए हैं, अब मेरे पास आप से पूछने के लिए कोई प्रस्न नहीं है पुद्य ने उस ब्यक्ति से कहा कि जब तक हमारा मन सान्त नहीं है, मन में ढेरों प्रस्न उठते रहते हैं, उसकी परेसानिया बनी रहती है अज्यान अब्रह्म की वज़ा से हमारा मन प्रस्नों के उत्तर तक पहुँचे नहीं पाता है उस समय मौन धारण करके हम हालातूं को समझेंगे तो सारे प्रस्नों के उत्तर स्वत ही मिलने लगते हैं मन सान्त हो जाता है तो सभी प्रस्न भी खत्म हो जाते हैं सारी चीजे हम आसानी से समझने लगते हैं और जीवन में सुख सान्ती भी मिल जाती है वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें